सेकेंड न्यूज जो है वो एक दवाई के बारे में है जिसका इस्तेमाल टीबी को ठीक करने में या ट्यूबरक्लोसिस के इलाज में किया जाता है, और एक दवाई मैन्युफैक्चरिंग करने वाली कंपनी के बारे में। वहाँ से हम लोग फिर एक कंसेप्ट के बारे में बातचीत करेंगे जिस कंसेप्ट का नाम होता है secondary patent. तो बैकग्राउंड में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। दवा जो है जिसके बारे में हमको बात करनी है उसका नाम है bedaquiline. bedaquiline वो दवा है या फिर वो मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं एक्टिव ट्यूबरक्लोसिस को ठीक करने के लिए। एक्टिव ट्यूबरक्लोसिस का मतलब क्या, किसी को अगर टीबी है और वो टीबी अगर उसको हार्म कर रही है, वो कहीं ना कहीं अगर धीरे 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 उसकी लाइफ अगर ले रही है, तो फिर ऐसी जो ट्यूबरक्लोसिस है जिसको हम लोग एक्टिव टीबी या फिर एक्टिव ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं, उसके इलाज में उसको ठीक करने के लिए, उपचार के लिए bedaquiline का इस्तेमाल किया जाता है। अब यूनाइटेड स्टेट्स की एक ड्रग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसका नाम है जॉनसन एंड जॉनसन। वो लोग टीबी को ठीक करने की ये जो दवाई है bedaquiline, ये बनाकर बेचते हैं एक ब्रांड के तहत में, या फिर उनका जो ब्रांड नेम है bedaquiline को बेचने का वो है सिरतूरो। ध्यान से सुनिएगा कहानी क्या है। bedaquiline नाम की एक दवाई है जिसकी मदद से टीबी को ठीक किया जाता है। जॉनसन एंड जॉनसन नाम की एक United States based drug making company है, दवाई बनाने वाली कंपनी है। ये लोग bedaquiline नाम की जो दवा है इसको सिरतूरो नाम के ब्रांड से, से बेचते हैं। अब न्यूज ये है कि इन लोगों ने ये घोषणा करी है कि इनका जो पेटेंट का राइट है, सिरतूरो के ऊपर जो इनका पेटेंट का राइट है, ये इसको इन्फोर्स नहीं करेंगे। मतलब ये कि जैसे ही इनका ये पेटेंट की अवधि खत्म होने वाली है, होता क्या है कि जैसे लेट से आपने एक दवाई बना ली, अब इस दवा के ऊपर अगर आपने पेटेंट ले लिया है तो फिर आपके अलावा इस दवा को कोई नहीं बना सकता। अब ये जो पेटेंट है वो हमेशा के लिए नहीं मिलता है, ऐसा नहीं होता कि हमेशा के लिए आपको ये पेटेंट दे दिया जाता है। एक सर्टेन टाइम पीरियड तक के लिए आपको ये पेटेंट मिलता है कि भाई इतने सालों तक के लिए ये दवाई सिर्फ आप ही बनाओगे, उसके बाद में फिर जो है इस दवा को दूसरे लोग भी बना सकते हैं। तो हो क्या रहा है कि ये जो दवाई है bedaquiline, जिसको जॉनसन एंड जॉनसन सिरतूरो के नाम से बेचता है, इसका पेटेंट का जो टाइम पीरियड है वो खत्म होने वाला है। अब पेटेंट का टाइम खत्म होगा तो फिर दूसरी कंपनियां भी जो हैं इस पर्टिकुलर दवाई के जेनरिक वर्जन्स वगैरह बनाकर बेच सकती हैं, और खास तौर पे विकासशील देशों में जहां पर ये दवाई बहुत महंगी बिकेगी, उसके अल्टरनेटिव में अगर इसके जेनरिक वर्जन्स आ गए जो सस्ते में मिल जाते हैं तो उससे लोगों का काफी भला होगा, क्योंकि विकासशील देशों में या फिर जो वो देश हैं जो विकसित नहीं है वहां पर लोगों की इतनी परचेसिंग कैपेसिटी नहीं होती कि वो सिरतूरो या फिर इस तरीके की महंगी दवाइयां खरीद सकें। जनरली ये दवाइयां बहुत महंगी मिलती हैं। तो अब इस तरीके की परिस्थितियों में ये जो कंपनीज हैं इन्होंने एक तरीका निकाल लिया है जिसको बोला जाता है secondary patents. Secondary patents के बारे में भी हम लोग बातचीत करेंगे। Secondary patent बेसिकली अभी के लिए अपने को इतना याद रखना है कि एक तरीका है या एक प्रोसेस है जिसकी मदद से अगर कोई कंपनी का पेटेंट है किसी पर्टिकुलर दवाई के ऊपर और वो खत्म होने वाला है, तो उसके बाद भी secondary patent की मदद से वो किसी दूसरी कंपनी को उस दवाई को बनाने से रोक सकती है। कैसे रोक सकती है वो भी बात करेंगे, मगर अभी अपने को ध्यान क्या रखना है कि bedaquiline नाम की ये दवाई जिसका इस्तेमाल ट्यूबरक्लोसिस को ठीक करने के लिए किया जाता है, इस दवाई को सिरतूरो के नाम से जॉनसन एंड जॉनसन नाम की कंपनी बेचा करती थी, बेचा करती है और इसका भी ये जो पेटेंट का टाइम पीरियड है वो खत्म होने वाला है। तो इन्होंने घोषणा ये करी है कि पेटेंट का टाइम खत्म होने के बाद में हम लोग secondary patent जो है वो इन्वोक नहीं करेंगे, जिसकी मदद से जनरली ये जो दवाई बनाने वाले हैं किसी और व्यक्ति को पेटेंट खत्म का टाइम खत्म होने के बाद भी मैन्युफैक्चरिंग करने से रोक देते हैं। अभी secondary patent क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। अब सवाल उठता है कि जॉनसन एंड जॉनसन ने आखिर घोषणा करी क्यों? इसकी वजह यह है कि जॉनसन एंड जॉनसन के ऊपर पूरी दुनिया से प्रेशर बनाया जा रहा था कि आपने ये जो ब्रेक ब्रेक थ्रू ट्यूबरक्लोसिस का ड्रग है, यानी कि एक बहुत जबरदस्त किस्म की जो ट्यूबरक्लोसिस की दवाई है जिससे टीबी को ठीक कर लिया जाता है। एक जमाने में जब ये डिस्कवरी नहीं हुई थी इस ड्रग की, तब टीबी जानलेवा थी। जैसे एड्स है उसका कोई इलाज नहीं है, एग्जैक्टली उसी तरह से अगर टीबी लग गई तो फिर आपकी मौत निश्चित है, जल्दी होगी, बाद में होगी, बहुत तकलीफ में होगी या तकलीफ में नहीं होगी, वो डिपेंड करता है, बट आपकी मौत होगी। तो ये तय था कुल मिला के, इससे आप बच नहीं सकते थे। तो इस दवाई का की डिस्कवरी होने के बाद से जब ये फाइनली कंफर्म हो गया कि अगर किसी को टीबी लग गई तो भी उसका इलाज किया जा सकता है, तो क्योंकि इन लोगों का पेटेंट था और ये लोग काफी महंगी बेचा करते थे, तो इसके चलते बहुत दवाई दवाई होने के बाद भी, उपलब्धता होने के बाद भी बहुत से लोग इसको अफोर्ड नहीं कर पाते थे, और इसके चलते फिर जिन लोगों को अगर टीबी हो गई और जिनको जरूरत है उन तक ये दवाई पहुंच नहीं पाती थी क्योंकि अफोर्डेबिलिटी नहीं थी। अब जब इसके पेटेंट का टाइम खत्म होने पे आ गया है और और सबको पता था कि जैसे ही पेटेंट का टाइम खत्म होने पर आएगा तो secondary patent की जो ट्रिक है उसका इस्तेमाल कर कर जॉनसन एंड जॉनसन बाकी किसी और को इसका जेनरिक वर्जन बनाने से रोक सकती है। एंड जेनरिक वर्जन अगर नहीं आएगा तो दवाई सस्ती नहीं होगी, तो ऐसी कंडीशन में फिर ये अफोर्डेबल नहीं हो पाएगी। तो जो छोटे देश हैं या फिर जो आपके ऐसे देश हैं जो इतने अमीर नहीं हैं, वहां पर जिन लोगों को टीबी है वो लोग या तो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे या फिर उन लोगों को बहुत भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, तो इलाज बहुत महंगा हो जाएगा। इस बात को ध्यान में रखते हुए पूरी दुनिया से ग्लोबल प्रेशर बनाया गया जॉनसन एंड जॉनसन के ऊपर कि भैया तुम इस दवाई का पेटेंट टाइम पीरियड खत्म होने के बाद में secondary patent जो है उसको इन्वोक नहीं करोगे। इसका फायदा यह होगा कि 134 के करीब जो देश हैं जहां पर जो लो इनकम कंट्रीज हैं, खासतौर पे अफ्रीका में 134 देशों में से जो देश आपके अफ्रीका में आते हैं जो लो इनकम कंट्रीज हैं, वहां पर अब इस दवाई का जो जेनरिक वर्जन सस्ते में बिकेगा तो उसकी मदद से लोग बाग अब लोग बाग जो है इसको खरीद सकेंगे और अगर टीबी है तो उसका इलाज फिर ढंग से करवा सकेंगे। अब कितना ज्यादा फर्क पड़ जाता है जेनरिक दवाई से, इसका मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, आपको यह बात बहुत अच्छे से समझ में आएगी। 2013-14 के आसपास में केस आया था, भारत के सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर फैसला सुनाया था। एक कैंसर की दवाई बनाने वाली कंपनी थी, उन, उनका जो वो ड्रग था, कैंसर की दवाई बनाने वाली कंपनी थी, उनका जो ड्रग था वो एक लाख रुपए से ज्यादा का बिकता था।
उसी ड्रग का जेनरिक वर्जन किसी ने बनाया, कोई इंडियन कंपनी थी, ये कंपनी बाहर की थी जिसका जो ओरिजिनल जो कैंसर का ड्रग था एक लाख से ज्यादा का बिक रहा था। अब कोई जेनरिक कंपनी थी, जो कोई इंडियन कंपनी थी, उसने जेनरिक वर्जन बना लिया, वो शायद पंद्रह हजार रुपए के आसपास का था। ये जेनरिक वर्जन बनाकर फिर हमने आपका अफ्रीका में बहुत ज्यादा बड़ी मात्रा में जो है इसको सप्लाई किया और वहां पर वो लोग जो कैंसर के शिकार थे उनको काफी ज्यादा मदद मिली। तो बाद में फिर इस कंपनी ने जो एक लाख रुपए का वो ड्रग बेच रही थी, तो उन्होंने फिर केस लगाया था जेनरिक मेडिसिन बनाने वालों के ऊपर कि इन्होंने हमारे पेटेंट राइट्स का वायलेशन वगैरह किया है। खैर कुछ हुआ गया नहीं, मगर सुप्रीम कोर्ट ने इनके पक्ष में फैसला सुनाया था, इन लोगों के पक्ष में फैसला नहीं सुनाया था। मगर इससे आपको एक बात समझ में आएगी कि जो ड्रग बहुत महंगा बिकता है उसका अगर जेनरिक वर्जन बना लिया जाए तो कंपैरेटिवली वो उस महंगे ड्रग की अपेक्षा बहुत सस्ता है। कहां एक लाख रुपए की आपकी दवाई आ रही है कैंसर की, और कहीं उसी और कहां उसका ही वर्जन जो है पंद्रह हजार रुपए में बना दिया। तो ये जो तरीका है इसकी मदद से जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते एक लाख रुपए की दवाई, वो कम से कम जेनरिक वाली जो है उस पर जा सकते हैं। और ये लोग पेटेंट वेटेंट पेटेंट या secondary patent खेल खेल कर ये पंद्रह हजार रुपए में दवाई बनने से रोकने की पूरी कोशिश करते हैं। तो यहां पे इस तरीके की कोई हरकत ना की जाए, यहां पे bedaquiline का कोई जेनरिक वर्जन जो सस्ते में बिकेगा उसको आने से जॉनसन एंड जॉनसन ना रोक पाए, इस बात को ध्यान में रखते हुए एक सौ ग्लोबल प्रेशर बनाया गया था कि secondary patent नाम की चीज तुम इन्वोक नहीं करोगे। Secondary patent क्या होता है अभी देख रहे हैं। इससे फायदा क्या हुआ, एक सौ चौंतीस के करीब जो देश हैं इनको एडवांटेज मिलेगा। एक सौ चौंतीस के करीब जो देश हैं वहां पर अब सस्ती मात्रा में, सस्ते दामों में जो है ये दवाई बिक पाएगी और टीबी का इलाज हो पाएगा। अब यहां से सवाल उठता है कि जो secondary patent है ये किस बला का नाम है, अब इस पे बात करते हैं। और upsc के पॉइंट ऑफ व्यू से यही हमारे काम की चीज है। ये जो पूरा बैकग्राउंड मैंने आपको बताया, ये बताना इसलिए जरूरी था कि इसके बिना आपको ये बात समझ में नहीं आती कि ये secondary patent क्या होता है, ये evergreening क्या होती है, मगर ये upsc के लिए काम का है और इसको समझाने के लिए मैंने ये रामकथा आपको सुनाई है। मगर ये जानना अपने लिए जरूरी था कि बैकग्राउंड क्या है, bedaquiline किस बला का नाम है, सिरतोरो क्या है, जॉनसन एंड जॉनसन कैसे इसमें रोल में आया, ग्लोबल प्रेशर क्यों डाला, secondary patent नाम की कोई चीज होती है, सब अपन लोगों ने समझ लिया। इतना अपने को समझ में आ गया कि कहीं पर अगर एक दवाई बनी है, किसी ने अगर एक दवाई बना ली तो उस और उस पर उसको अगर पेटेंट मिल गया तो सिर्फ वही आदमी या फिर वही कंपनी उस दवाई को बना सकती है। बट ये हमेशा के लिए नहीं होता, एक फिक्स टाइम पीरियड के लिए होता है। और जैसे ये फिक्स टाइम खत्म होने पे आता है वैसे ही कुछ हरकतें होती हैं जिसको अपन लोग secondary patent बोल सकते हैं। वो हरकतें कर कर टाइम खत्म होने के बाद में जब पेटेंट का टाइम खत्म होगा और उसके बाद में फिर दूसरे लोग भी इस ड्रग को बना सकते हैं, तो उन दूसरे लोगों को ये लोग secondary patent वाली जो हरकत है ये कर कर रोक सकते हैं वो ड्रग बनाने से। अब secondary patent होता क्या है उस पर बात करेंगे और upsc के लिए यही कंसेप्ट जो है वो अपने काम का है। चले इसको देखते हैं।
Secondary patent, also known as evergreening, is a technique used by businesses to prevent the entry of generic competitors. Under it, additional patents are obtained on original drugs modification like a new dosage, new forms, new release or new combinations. Evergreening is prohibited in India under Patents Act 1973. मतलब ये कि जो secondary patents होते हैं, जिसको कई बार evergreening भी बोला जाता है, ये क्या चीज है? ये एक तरीका है या फिर एक टेक्निक है जो जनरली आपके जो बिजनेस में रहते हैं, जो ड्रग मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो दवाई बनाने वाली कंपनियां हैं, वो इस टेक्निक का इस्तेमाल कर कर अपने प्रोडक्ट का जेनरिक वर्जन बनने से रोकती हैं या फिर अपने प्रोडक्ट का जेनरिक वर्जन बाजार में आने से रुकवाती हैं। सवाल ये उठेगा कि ये जेनरिक वर्जन क्या होता है, समझते हैं। सपोज कर लीजिए कि कोई एक ड्रग बना, कोई एक ड्रग या फिर कोई एक दवाई बनी। अब ये ड्रग बना है तो उसमें कुछ केमिकल्स डले होंगे, या फिर यूं बोलूं कि इसके कुछ अपने इंग्रेडिएंट्स होंगे। अब जैस अगर कोई व्यक्ति इस पर्टिकुलर ड्रग का लेट से अभी कंपनी के पास में पेटेंट है, उनका पेटेंट खत्म होने का टाइम आ गया है, तो उस पेटेंट जब खत्म होता है उसके बाद में अगर किसी व्यक्ति ने इन्हीं केमिकल्स का इस्तेमाल कर कर यही सारे के सारे केमिकल्स का इस्तेमाल किया, मगर साथ में कुछ एडिशनल चीजें भी डाल दी, या दवाई के फॉर्मूले के साथ में थोड़ा सा छेड़खानी इस तरीके से करी कि दवाई अभी भी एग्जैक्टली उसी तरीके से काम कर रही है, मगर ये फॉर्मूला जो इस्तेमाल हुआ था जस का तस वो फॉर्मूला यहां पर इस्तेमाल नहीं हुआ, उसमें कुछ चीजें आपने और डाल दी। जैसे कि सपोज कर लीजिए कि आपने सॉफ्टी बनाई है अपने घर पर, सॉफ्टी के लिए, या फिर आपने लेट से वनीला की आइसक्रीम बनाई। अब आपकी वनीला की आइसक्रीम की रेसिपी आपके पड़ोसी ने चुरा ली और एग्जैक्टली जस की तस वनीला आइसक्रीम बना ली, मगर आपकी वनीला से थोड़ा सा अलग करने के लिए उसने लेट से उसमें गुलाब का जो गुलाब का थोड़ा सा एसेंस डाल दिया, या फिर उसमें थोड़ा सा हल्का सा कोई दूसरा कलर डाल दिया जो फ्लेवरिंग के कलर्स होते हैं। तो आपकी वनीला सफेद कलर की है, उसकी लेट से हल्की गुलाबी है, बाकी कोई फर्क नहीं है, टेस्ट वैसा ही है, क्वालिटी वैसी सब बढ़िया है। जेनरिक दवाएं भी लगभग इसी तरीके की होती हैं कि ये जो ड्रग है उसमें जो भी केमिकल्स या जो भी इंग्रीडियंट्स पड़े हैं वो सारे के सारे इंग्रीडियंट्स हम भी डालेंगे, बट साथ में कुछ चीजें एडिशनल डाल देंगे ताकि फॉर्मूला जस का तस आपका कॉपी ना हो जाए और आप कॉपीराइट क्लेम ना लगा दें। इस पर्टिकुलर बात का ध्यान रखा जाता है। बाकी मोर और लेस अब ये जो दवा है ये वही काम करेगी जो आपका ये जेनरिक ड्रग जो है ये वही काम करेगा जो आपका मेन ड्रग कर रहा था, मगर इसको सस्ते में बेचा जा सकता है, इसको बहुत कम दामों में जो है सेल किया जा सकता है। तो कॉम्पिटिटर्स क्या करते हैं, या अब ये यहां से अगर ये ऑब्वियस सी बात है, अगर जेनरिक ड्रग आएगा और सस्ते में बिकेगा तो फिर ये जो मेन ड्रग है इसको कोई खरीदेगा नहीं, या फिर कम से कम जो बहुत अमीर लोग हैं वही खरीदेंगे। इसकी अगर अब अगर लेट से इसकी जो परचेस है अगर या फिर इसकी जो सेल है अगर वो गिरेगी तो कंपनी को होगा नुकसान। इससे बचने के लिए ये लोग क्या करते हैं कि जैसे जैसे इनका पेटेंट का टाइम खत्म होने का टाइम करीब आता है, ये कोई ना कोई थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन कर कर एक एडिशनल पेटेंट ले लेते हैं। ये ये बोलते हैं कि साहब हमारा जो ओरिजिनल ड्रग है उसमें हमने थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया है, उसमें हमने थोड़ा सा चेंज करवाया है।
और जैसे कि दस, लेट से आज मैंने एक ड्रग बना लिया, अब 10 साल के लिए पेटेंट मिल गया, तो 10 साल जैसे ही खत्म होने के करीब आते हैं तो मैं अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम को लगा देता हूं और मैं बोलता हूं कि इसके फॉर्मूले को थोड़ा सा ट्विस्ट कर दो, थोड़ा सा ट्वीक कर दो, कुछ इसमें चेंजेस लेकर आ जाओ। अब अगर वो छोटे से चेंजेस में लेकर आ गया तो फिर उसके बाद मैं फिर से अप्लाई कर देता हूं नए पेटेंट के लिए। अब मैं ये बोलता हूं कि जो मेरा पुराना ड्रग था वो उतना इफेक्टिव नहीं रह गया, मैंने उसमें कुछ नए चेंजेस किए हैं और इन नए चेंजेस के साथ में मैंने ड्रग को मॉडिफाई कर दिया है और अब मुझे फिर से एक नया पेटेंट दे दिया जाए। अगर मुझे फिर से नया पेटेंट मिल गया 10 साल, 15 साल, 20 साल के लिए, तो फिर ये 10-15 साल में जो ये ड्रग है इसको कोई बना नहीं पाएगा। ठीक है, कोई बनाने की कोशिश करेगा तो मैं बोल दूंगा कि ये तो मेरा फॉर्मूला है जिसमें मैंने थोड़ा सा चेंजेस करके उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लिया था, ये बेसिकली उसको चुरा रहे हैं। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा यह है कि मैं ये कह सकता हूं कि मैंने इस ड्रग में इस तरीके से चेंजेस किए हैं कि इसके अब डोसेजेस जो है वो बदल गए। पहले अगर आपको ये दवाई दिन में 3 बार खाना पड़ती थी तो हो सकता है आप 5 बार खाना पड़ेगी, या पहले आपको ये दवाई जो है 3 बार खाना पड़ती थी, हो सकता है अब एक बार में काम बदल जाएगा। तो मैंने डोसेज बदला है और डोसेज को बदलने के लिए मैंने फॉर्मूले में कुछ बदलाव किए हैं, इसलिए मुझे एक पेटेंट दे दिया जाए और फिर मुझे पेटेंट मिल जाएगा तो कोई व्यक्ति 10 साल या 20 साल के लिए तो कोई दूसरा व्यक्ति फिर उस बीच में इस ड्रग को बना नहीं पाएगा। इस, या फिर मैं ये बोल सकता हूं कि मैंने फॉर्मूला जो है उसको एक ऑल टुगेदर चेंज कर दिया है, या उसके नए तरीके के केमिकल रिएक्शंस करवाए, नए तरीके के कॉम्बिनेशंस करवाए और उसकी मदद से मैंने एक नया ड्रग बनाया है। कुछ इस तरीके की हरकतें कर कर मैंने फिर से वो अपना जो पेटेंट मेरा खत्म होने वाला था, मैंने फिर से नया पेटेंट ले लिया और अब मैंने नया पेटेंट ले लिया है और मेरे फॉर्मूले में थोड़ा बहुत मैंने बदलाव किया है। अब वो फॉर्मूला जो है कोई जेनरिक <clears throat> दवाई बनाने वाला इस्तेमाल नहीं कर सकता, करने की कोशिश करेगा तो मैं कॉपीराइट क्लेम लगा दूंगा। इस तरीके से मेरा 10 साल का जो या 20 साल का या जो भी मुझे स्पेसिफिक टाइम पीरियड मिला था अपना पेटेंट का, वो खत्म होने के पहले ही मैंने ऐसी हरकत करी कि मेरा पेटेंट फिर कुछ वक्त तक के लिए एक्सटेंड हो गया। ये लगभग उसी तरीके से है कि जैसे आपने एक सिम कार्ड लिया और उसकी वैलिडिटी खत्म होने वाली है कुछ दिनों में और आपने रिचार्ज कर लिया, फिर उसकी वैलिडिटी बढ़ गई, फिर रिचार्ज कर लिया, फिर वैलिडिटी बढ़ गई, कुछ उसी तरीके की हरकत यहां पर हो रही है। तो ऐसा अगर मैं करता हूं तो इस प्रक्रिया को बोला जाता है secondary patent या फिर इसको बोला जाता है evergreening. ध्यान से सुनिएगा, प्राइमरी पेटेंट का मतलब क्या है, जब आपने दवाई बनाई थी ओरिजिनल और तब आपको पेटेंट मिल गया। secondary patent का मतलब यह है कि उसमें कुछ छेड़खानी कर ली और जो नया आपका जो पेटेंट का टाइम पीरियड खत्म होने वाला है ओरिजिनल, उसमें आपने एक्सटेंशन ले लिया। इसको या तो आप secondary patent बोलते हो या फिर इसको कई बार एक और नाम से जाना जाता है, वो है evergreening. ये याद रखना है, ये upsc में पूछा जा चुका है, आगे भी संभावना है कि upsc में इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ आ जाएगा। secondary patent क्या होता है इस तरीके से, या फिर पीएससी वगैरह जो है स्टेट पीएससी के एग्जामिनेशन में आ जाएगा। जो दूसरे पेपर होते हैं upsc के, capf हो गया, सीडीएस हो गया, nda हो गया, और जो आपके दूसरे पेपर जिसमें जनरल स्टडीज आती है उसमें भी ये पूछा जा सकता है, तो अपने को ध्यान रखना है। ये जो प्रक्रिया है जिसकी मदद से मैंने जो ओरिजिनल पेटेंट था उसका टाइम पीरियड बढ़वा लिया, कुछ थोड़ी बहुत इधर उधर कुछ हरकतें कर कर, इस तरीके की हरकतें कर कर जो पेटेंट बढ़ाने की प्रक्रिया है इसको बोला जाता है evergreening या फिर इसको बोला जाता है secondary patent. ये कर, और ये चीज आपके ये, ये टेक्निक है जिसका इस्तेमाल कर कर ओरिजिनल ड्रग मैन्युफैक्चरर जो है वो जेनरिक कॉम्पिटिटर्स को मार्केट में आने से रोकता है और जमकर प्रॉफिट कमाता है। ठीक है, भारत में 1970 में कानून बनाया गया था जिसका नाम था पेटेंट्स एक्ट 1970। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। 1970 में भारत में कानून बना था पेटेंट एक्ट। पेटेंट एक्ट के तहत में भारत में evergreening नहीं की जा सकती, evergreening प्रोहिबिटेड है। तो ये कोई कंपनी बाहर करना चाहे तो करे, मगर इंडिया में evergreening नहीं कर सकते। आप ये नहीं बोल सकते कि मेरा पेटेंट था 10 साल का और ये खत्म होने के पहले मैंने कुछ चेंजेस कर दिए हैं तो डोज बदल गई है, फॉर्मूला बदल गया है, ये फलाना बदल गया है, ठिकाना बदल गया है, तो मेरा पेटेंट जो है फिर 10 से या 20 साल के लिए आगे बढ़ा दो और फिर मुझे ये राइट दे दो कि मेरे अलावा कोई मेरी दवाई को नहीं बनाएगा। ये evergreening की जो प्रक्रिया या जो secondary patent है या सेकंड, ये secondary patent की जो प्रोसेस है, ये भारत में नहीं की जा सकती। भारत में ये बैन है, अपने को ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब यहां से जो सवाल बनेंगे वो क्या क्या है वो देख लेते हैं। एक ही क्वेश्चन यहां से बनता है। एक तो ये bedaquiline जो है वो क्या बला का नाम है, ये पूछा जा सकता है कि bedaquiline जो कुछ वक्त से न्यूज में है वो क्या है, रॉकेट है, एस्ट्रॉइड है, ट्यूबरक्लोसिस की दवा है, एड्स या फिर कैंसर या टीबी की दवा है, तो एड्स या फिर कैंसर की दवा है, इस तरीके के ऑप्शंस दिए जाएंगे तो अपने को नाम याद रखना पड़ेगा। हालांकि इसके चांसेस थोड़े से कम है, मगर फिर भी अतरंगी सवाल 2023 में जिस तरीके से आए हैं, फिर अगर किसी को अगर इस तरीके के आदमी को बैठा दिया और उसने अनशन पेपर बनाया तो कुछ, कुछ भी पूछ सकता है, तो इसलिए अपने को ध्यान रखना है। bedaquiline का नाम ध्यान रखिएगा, ये दवाई है जिसकी मदद से टीबी को ठीक किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन जो यहां से बनेगा वो यही है कि secondary patent क्या होते हैं या फिर evergreening क्या होती है, evergreening क्यों की जाती है और कौन करता है, ये पूछा जा सकता है। And last but not least कि क्या भारत में evergreening हो सकती है या नहीं हो सकती, और अगर भारत में evergreening नहीं हो सकती तो कौन से कानून ने इसको प्रोहिबिट कर रखा है। अब पेटेंट एक्ट की जगह पे उन्होंने लेट से इंडियन मेडिकल एक्ट या इस तरीके का कोई फैंसी नाम डाल दिया और बोला कि इस एक्ट ने जो है evergreening को रोक रखा है और अपन ने जाके उसको टिक कर दिया तो गलत हो जाएगा। याद रखना है पेटेंट्स एक्ट 1970 ने ये आपका जो है प्रावधान किया है कि आप evergreening भारत में नहीं कर सकते, भारत में evergreening बैन कर रखी है। चलें आगे बढ़ते हैं।